नमस्कार दोस्तों, Sharmaji ki rasoi में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम हल्दी की सब्जी बनाएंगे, जो कि ये हमने बिल्कुल ही हलवाई स्टाइल में बनाई है। हलवाई जिस तरह से बनाते हैं उसी तरह से हम आज ये हल्दी की सब्जी बनाने वाले हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है हमारी ये सब्जी। और देखिए कलर कितना बेहतर आया है इसका। ये हमने बढ़िया बेहतर क्वालिटी की हल्दी ले ली है। ये जो हल्दी की सब्जी होती है ये दवाई के रूप में भी खाई जाती है। इससे जोड़ों के दर्द नहीं होते हैं और नसों में पेन नहीं होता है। बढ़िया क्वालिटी की हमने हल्दी ले ली है और हल्दी को हमने अब हम हल्दी को छील लेंगे। छीलकर हमें इसे कद्दूकस कर लेना है। राजस्थान की पाली की बहुत ज़्यादा फेमस होती है ये haldi ki sabji. शादी ब्याह में इसे ख़ास तौर पर बनाया जाता है और इसे शुद्ध देसी घी में ही बनाया जाता है। घी में बनाने से जो हल्दी की तासीर गर्म होती है तो वह ज़्यादा गर्म नहीं करती है और राजस्थान में तो काफ़ी ठंडी होती है। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। हल्दी को आप इस तरह से भी छील सकते हैं या फिर जिस तरह से आलू के छिलके निकालते हैं उस तरह से भी छील सकते हैं। आपको जो तरीका पसंद हो आप उससे छीलिए ये। और ये जो हल्दी की सब्जी है ये राजस्थान की इतनी ज़्यादा फेमस है और ये ख़राब भी नहीं होती है। और इसे आप फ्रिज के अंदर रखें, एक हफ्ते तक भी खाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। और हल्दी की सब्जी खाने में थोड़ा तीखापन होता है हल्दी में, इसके लिए इसे ज़्यादा देसी घी में बनाया जाता है। देसी घी में बनाने से इसका स्वाद तो बढ़ता है, सब्जी के अंदर टेस्ट भी बहुत ज़्यादा आता है और हेल्थ के लिए भी घी में बनाई हुई हल्दी की सब्जी ज़्यादा हेल्दी होती है। तो ये आप इसे रिफाइंड ऑयल में बिल्कुल भी ना बनाएं। रिफाइंड ऑयल में वह स्वाद नहीं आएगा जो ऐसा देसी घी में बनाने से आता है। और राजस्थान में यह सब्जी इतनी भी ज़्यादा खाई जाती है, जोधपुर में, पाली में बहुत ज़्यादा फेमस होती है ये सब्जी। तो देखिए अब हम इस आलू के छिलके वाले इससे भी छिलके हम निकाल सकते हैं। देखिए इस तरह से काफ़ी जल्दी निकल जाते हैं। आप ग्लोव्स पहनकर अगर यह काम करना चाहे तो ग्लोव्स भी पहन सकते हैं। हाथ काफ़ी पीले हो जाते हैं इसकी वजह से। तो अब हमने पूरी हल्दी को हमें छील लेना है और एक ग्रेटर से हम ग्रेट करेंगे। थोड़ा मोटा वाला ग्रेटर है इधर इस साइड से, तो मैं पहले थोड़ी सी मोटी किस लूँगी और फिर उसके बाद में थोड़ी बारीक किस लूँगी। तो हम जब इस तरह से इस ग्रेटर से जब हल्दी को कीस लेते हैं तब उसकी सब्जी बहुत अच्छी लगती है। टुकड़े में सब्जी को ना काट कर बनाएं आप इसी तरह से ग्रेटर में ग्रेट कर कर ही बनाएं इसे। तो मैं पूरी ये जो हल्दी है मेरी, ये लगभग 250 ग्राम से 350 ग्राम के करीब करीब हल्दी है ये हमारी। और हम जितनी हल्दी लेंगे उतने ही हमें मसाले की आवश्यकता होने वाली है। तो चलिए देखिए, कढ़ाई को मैंने गैस के ऊपर रख दिया है। अब हम डालेंगे इसके अंदर देसी घी, प्योर शुद्ध देसी घी, घर का बना हुआ देसी घी है ये। तो देसी घी डालेंगे हम। अक्सर राजस्थान में यह सब्जी अगर आप 250 ग्राम हल्दी लेते हैं तो 250 ग्राम ही घी डाला जाता है। मैंने ये 300 ग्राम के करीब करीब हल्दी ली है और 200 ग्राम ही घी डाला है। और इसके अंदर घी की क्वांटिटी ज़्यादा डाली जाती है। अब हम देखेंगे थोड़ा घी गर्म होने पर थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे। खड़े मसाले का भी मैंने बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किया है। खड़े मसालों में मैंने 2-4 लौंग, 2-4 काली मिर्च, 2 हरी इलायची, 1 बड़ी इलायची, छोटे छोटे 2 दालचीनी के टुकड़े, बस इतने ही मसालों का मैंने इसके अंदर इस्तेमाल किया है। और यह खड़े मसाले हम ऑयल के अंदर डालेंगे और थोड़े फूल जाने देंगे। बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा खड़े मसाले बिल्कुल भी ना डालें और हमें गरम मसाला भी बिल्कुल नहीं डालना है इस सब्जी के अंदर, बस सिर्फ घी की क्वांटिटी ज़्यादा रखना है। आप अगर इस तरह से मेरे बताए हुए तरीके से अगर आप बनाएंगे, ये मैंने बिल्कुल हलवाई वाले तरीके से बनाई है। ये मैंने डाला है अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे हम इसके अंदर और थोड़ा सा हल्का सा चलाते हुए इसे भून लेंगे हम। फिर हम धीरे धीरे कर कर मसाले डालेंगे, धीरे धीरे कर कर बाकी सभी सामग्री डालना है हमें। अब डाल देंगे हम इसके अंदर 2 बड़े बड़े प्याज। बड़े बड़े प्याज को काट लिया था मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में। इस तरह से प्याज डालने से इस सब्जी के अंदर की जो तीखापन है थोड़ा कम होता है, इसके लिए प्याज आप ज़रूर ज़रूर डालें। तो मैंने बड़ी साइज़ के 2 प्याज लिए हैं, मीडियम साइज़ के 3 प्याज के करीब करीब है ये। अच्छे से फुल गैस पर मैं पहले इन्हें प्याज को भूनूंगी। ये जैसे ही प्याज हमारे भून जाएंगे, ये मैंने गीली वाली लाल मिर्च जो मार्केट में अभी काफ़ी मात्रा में आ रही है उसका इस्तेमाल किया है। आप इसकी जगह हरी मिर्च भी ले सकते हैं। थोड़ी सी मैंने ग्रेट कर ली है मिक्सी के जार के अंदर, थोड़ा दरदरा पीसा है इसे रेड मिर्ची को और इसके अंदर डाल दिया है। हल्का सा भून लूँगी मैं मिर्ची को भी, और इस मिर्ची से कलर बहुत अच्छा आता है सब्जी का। पीली हल्दी होगी, उसके बीच में लाल मिर्च दिखेगी तो काफ़ी दिखने में भी अच्छी लगेगी हमारी सब्जी है। अब मैंने ये 2 टमाटर की प्यूरी डाली है इसके अंदर, और 2 टमाटर हमने इसके अंदर पीस कर डाले हैं। बहुत ज़्यादा बड़े नहीं थे, मीडियम साइज़ के 2 टमाटर डाले हैं मैंने। मिक्सी के जार के अंदर इन्हें पीस लिया था। गैस का फ्लेम फुल रखते हुए मैं यह सभी मसाले भून लूँगी जब तक कि थोड़ा घी बाहर ना आ जाए। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर हमें दही भी डालना होता है। जो हल्दी की सब्जी होती है उसके अंदर दही डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। दही के बगैर ना हल्दी का स्वाद आएगा, ना हल्दी के अंदर का घी बाहर निकलेगा। और देखिए स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे हम, आपको जितना पसंद हो डाल सकते हैं।
पर आप अभी डाल दीजिए नमक, ताकि अच्छे से ग्रेवी में मिक्स हो जाए और फिर सब्जी में भी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए अभी हमारी जो टमाटर का पानी है अच्छे से सोख होने देंगे हम, क्योंकि टमाटर के अंदर ज़्यादा पानी रहेगा, फिर दही भी डालने वाले हैं हम। देखिए दही के अंदर मैंने लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर डाल दिया है। अब मैं इसे मिक्स भी कर लूँगी। जब तक हमारी ग्रेवी पक रही है तब तक हम मसाले, दही के अंदर मसाले भी मिक्स कर लेंगे, ताकि अच्छे से दही के अंदर मसाले मिक्स हो जाए। अब हम गैस का फ्लेम फुल रखेंगे अभी, और फिर हम थोड़ा थोड़ा कर कर इसमें दही डाल देंगे। दही हम जब डालेंगे तो थोड़ा पानी सोख होने देंगे, तो इसके लिए हमें दही को थोड़ा थोड़ा करके डालना है। एक साथ अगर आप पूरा दही डाल देंगे इसके अंदर तो यह उछलने लगेगा, आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, गैस भी ख़राब हो जाएगा। इसके लिए दही को थोड़ा थोड़ा डालिए और थोड़ा थोड़ा पानी सोख होने दीजिए। अक्सर 250 ग्राम अगर आपकी हल्दी है तो इसके अंदर 250 ग्राम ही दही लग जाता है, तो आप उसी हिसाब से क्वांटिटी से आप इसके अंदर दही डाल सकते हैं। दही से इस सब्जी का स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ता है और खाने में भी टेस्टी लगती है। आप इस सब्जी को एक हफ्ता तक भी खा सकते हैं और रोज़ अगर खाए आप उसके अंदर से थोड़ा थोड़ा लेकर तो आपकी हड्डियों का दर्द, नसों का दर्द गायब होने वाला है। काफ़ी मात्रा में अच्छी होती है हल्दी ये, और जो कि हल्दी से नसों का प्रॉब्लम, हड्डियों का प्रॉब्लम दूर होता है। तो आप भी एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई करें। मार्केट में काफ़ी बेहतर हल्दी अभी आ चुकी है। देखिए थोड़ा थोड़ा डालकर, दही डालकर मैंने मसालों को सभी को भुना है। हल्दी तो डालने की आवश्यकता नहीं है हमें इस सब्जी के अंदर। लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है हमने, धनिया पाउडर डाल दिया है, तो कोई आवश्यकता है नहीं। तो देखिए अब हम मटर डालेंगे। जैसे ही हमारा दही पक जाए हम मटर डालेंगे इसके अंदर, और अब इस मटर को अच्छे से पका लेंगे हम। मटर को थोड़ा सा पकाने के बाद हम इसके अंदर हल्दी डालेंगे। देखिए थोड़ा घी भी हमारा बाहर आने लगा है और इसके अंदर ज़्यादा पानी डालने की कोई आवश्यकता होती नहीं है, क्योंकि टमाटर की प्यूरी है, दही है, तो सब्जी हमारी अच्छे से पक जाने वाली है। हल्दी को भी ज़्यादा पकाने की आवश्यकता नहीं होती है। देखिए गैस का फ्लेम थोड़ा फुल रखा है मैंने और काफ़ी मात्रा में घी बाहर आ चुका है। देसी घी में आप जब ये सब्जी बनाएंगे तो यकीन मानिए आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और सेहत का ख़जाना है ये haldi ki sabji, और ऐसा ख़जाना है ये कि आप दवाई लेने से भी आपकी हड्डियों का दर्द इतना कम नहीं कर सकते जितना ये haldi ki sabji खाने से होता है। अब डाल देंगे हम इसके अंदर ये हल्दी। पानी इसके अंदर डालने की आवश्यकता नहीं है। और अगर आपको जितनी ये गाढ़ी सब्जी बनेगी और अगर आप थोड़ी से सॉफ्ट वाली सब्जी खाना सब्जी खाना चाहते हैं तो आप थोड़ी दही की मात्रा इसमें बढ़ा भी सकते हैं, अगर आप थोड़ी रस्से वाले खाना चाहते हैं तो। और देखिए अभी जैसे जैसे हमारी हल्दी थोड़ी सी पकेगी वैसे वैसे हल्दी सॉफ्ट होगी और थोड़ा पानी छोड़ देगी, घी छोड़ देगी, घी बाहर आ जाएगा तो सब्जी थोड़ी सॉफ्ट बन जाएगी। हम थोड़ा सा इसे 5 मिनट के लिए ढक देंगे। ढककर हम इसे बफा लेंगे। बफाने के बाद देखिएगा आप कितना बेहतर सब्जी का कलर आया है, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी हुई है ये। और आप भी एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। और यह सब्जी आप एक हफ्ते तक फ्रिज के अंदर स्टोर कर कर रख सकते हैं। और सर्दियों के मौसम में हल्दी की सब्जी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, खाने में टेस्टी तो है ही, लाजवाब है, सेहत का ख़जाना है। और आप भी एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई करें। कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताएं। देखिए थोड़ा सा ढककर हम 5 मिनट के लिए इसे बफा लेंगे। देखिए थोड़ी सब्जी सॉफ्ट हो जाएगी हमारी, घी आने लगा है बाहर और खाने में भी टेस्टी है। पराठों के साथ खाए, पूड़ियों के साथ खाए, आप किसी भी रोटी के साथ खा सकते हैं, मक्की की रोटी के साथ खा सकते हैं। और इसी तरह से हल्दी की सब्जी जब बनती है ये तो आप बाकी सभी तरीका भूल जाएंगे सब्जी बनाने का। जब एक बार इस तरीके से जब आप यहाँ हल्दी की सब्जी बनाएंगे तो यकीन मानिए बाकी सभी तरीके भूल जाएंगे। अब बारी आती है इसके अंदर काजू डालने की। आप किशमिश भी डाल सकते हैं इसके अंदर, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है ये। बस हमारी अब सब्जी पककर तैयार हो चुकी है और अब आप इसे सर्व कर सकते हैं, खाने के लिए तैयार है बिल्कुल। और इस तरह से आप भी एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें, घंटी का बटन दबाएं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसी तरह से देखिए कितनी बेहतर हमारी लाजवाब सब्जी बनकर तैयार हुई है। कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताना।